स्वागत है आप सभी का अपने ही चैनल नेक्स्ट न्यूज टुडे में। तो दोस्तों आज की बहुत ही बड़ी खबर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि झारखंड में चौबीस हज़ार पदों पर नियुक्ति होगी जल्द, और साथ ही साथ जेपीएससी परीक्षा के लिए जांच के लिए आदेश दे दिए हैं सीएम साहब ने। और वहीं पे दूसरी ओर देखी जाए तो जेएसएससी के छात्रों ने कैंडल मार्च निकाला है। तो क्या खबर है, हम आपको पूरी जानकारी देंगे, आप वीडियो के साथ पूरी तरह से बने रहे। और आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन घंटी को भी दबा दें और साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर। तो सबसे पहली खबर है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के आला अधिकारियों को झारखंड लोक सेवा आयोग जेपीएससी और झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी में लंबित पंद्रह हज़ार नियुक्ति को शीघ्र पूरा करने का निर्देश दिया है। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने विभागों द्वारा इन दोनों आयोग को उपलब्ध कराए गए रिक्तियों नौ हज़ार पदों पर शीघ्र नियुक्ति कराने को कहा है। श्री सोरेन प्रभात खबर के 24 फरवरी के अंक में छपी खबर के बाद राज्य के मुख्य सचिव, कार्मिक सचिव व अन्य विभागों के सचिव व अधिकारियों को प्रोजेक्ट भवन में बुलाकर नियुक्ति प्रक्रिया लंबित होने की पूरी जानकारी ली। साथ ही साथ जेपीएससी द्वारा छठी सिविल सेवा नियुक्ति परीक्षा में उठे विवाद के संबंध में कार्मिक सचिव से विस्तृत बातचीत की। उन्होंने इस पर फिलहाल रोक न लगाते हुए पूरे मामला की समीक्षा की है। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं अगली खबर, नई नियमावली बनने पर विचार। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों की समीक्षा कर जल्द से जल्द नियुक्ति नियमावली में आवश्यक सुधार करने को कहा है ताकि राज्य के स्थानीय युवक को अधिक से अधिक नौकरी दी जा सके। तो अगली खबर आप यहाँ पे देख सकते हैं, धरना जारी, निकाला कैंडल मार्च। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जेएसएससी के छात्रों द्वारा धरना किया जा रहा है। संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति इतिहास व नागरिक शास्त्र के अभ्यर्थियों का धरना सोमवार को भी जारी रहा। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी के समक्ष चल रहे धरना का सोमवार को आठवां दिन था। अभ्यर्थियों ने अविलंब रिजल्ट प्रकाशित करने की मांग को लेकर शाम में कैंडल मार्च निकाला। कैंडल मार्च कचहरी चौक से शुरू होकर अल्बर्ट एक्का चौक तक की गई। इससे पूर्व तीन दिनों के अवकाश के बाद जेएसएससी कार्यालय खुलने पर अभ्यर्थी अपने मुंह पर सफ़ेद पट्टी बांधकर धरना पर बैठे। ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों का नेतृत्व कर रहे पलामू के अजय कुमार ने कहा कि जब इतिहास नागरिक शास्त्र विषय का परीक्षा फल आयोग द्वारा प्रकाशित नहीं कर दिया जाता है तब तक शांतिपूर्ण प्रदर्शन करते रहेंगे। और वहीं आप अगली खबर यहाँ पे देख सकते हैं, छठी सिविल सेवा के लिए साक्षात्कार शुरू। तो साक्षात्कार के विरोध में मुख्य द्वार के समक्ष प्रदर्शन पुलिस ने हटाया। झारखंड लोक सेवा आयोग में छठी सिविल सेवा तीन सौ छब्बीस पद पर नियुक्ति के लिए सोमवार से साक्षात्कार आरंभ हुआ है। जेपीएससी कार्यालय में एहतियात के तौर पर सुरक्षा के तहत पुलिस की तैनाती की गई थी।
छठी सिविल सेवा नियुक्ति परीक्षा के विरोध कर रहे छात्रों का एक दल दोपहर में आयोग कार्यालय के समक्ष पहुँचा। वहाँ सबने अजय चौधरी, मनोज यादव के नेतृत्व में शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया और नियुक्ति परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर नारेबाजी भी की। दस मिनट के बाद पुलिस ने सभी प्रदर्शनकारियों को आयोग कार्यालय के समक्ष से हटा दिया। इधर आयोग कार्यालय परिसर में आयोजित साक्षात्कार के लिए पाँच बोर्ड बनाए गए थे। मुख्य परीक्षा में सफल नौ सौ नब्बे अभ्यर्थियों के लिए साक्षात्कार दो चरणों में छः मार्च तक लिया जाएगा। तो अगली खबर आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, झारखंड में बिहार के अस्थायी निवासी को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा और ये रांची हाई कोर्ट का आदेश है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, झारखंड हाई कोर्ट ने सोमवार को एक महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए कहा है कि बिहार के अस्थायी निवासियों को झारखंड में आरक्षण का लाभ नहीं मिल सकता। राज्य में झारखंड के अस्थायी निवासियों को ही एससी, एसटी और ओबीसी श्रेणी में आरक्षण दिया जा सकता है। दूसरी राज्य से माइग्रेट होकर आने वाले लोग को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जा सकता। हाई कोर्ट के तीन जजों के बेंच ने दो एक से यह फैसला सुनाया। जस्टिस बीवी मंगलमूर्ति और जस्टिस अपरेश कुमार सिंह ने बिहार के अस्थायी निवासियों को आरक्षण नहीं दिए जाने को सही बताया। तो यही खबर है दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको पूरी जानकारी मिल चुकी होगी। तो आप वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिससे कि उन्हें भी पूरी जानकारी मिल सके। और यदि आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट के थ्रू हमसे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.